चुटकी जो तूने काटी है, चोरी से काटी है, यहाँ वहाँ।
हिंदी फिल्मों में महिलाओं की सशक्त छवि पेश करने में अहम भूमिका निभाने वाली एक अभिनेत्री, जिन्होंने इंडस्ट्री की स्ट्रॉन्ग वुमेन की छवि बनाई।
हनीमून की रात होती है, मैं वही रात हूँ।
सीरियस किरदारों से लेकर कॉमेडी और नेगेटिव रोल से लेकर बोल्ड बिंदास किरदार निभाने वाली वो एक्ट्रेस जिन्होंने दुनिया को बताया कि फिल्मों की सफलता के पीछे का राज क्या होता है।
फिल्में सिर्फ तीन चीजों की वजह से चलती है, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट।
अपने धमाकेदार फिल्मी करियर में इन्होंने एक नेशनल फिल्म अवार्ड और सात फिल्म फेयर पुरस्कार जीते, तो साथ ही पद्मश्री सम्मान भी हासिल किया।
And the Zenith for the Best Actor Female goes to Vidya Balan for Dirty Picture.
लेकिन क्या आप जानते हैं कि फिल्मों में सफलता के झंडे गाड़ने वाली इस अभिनेत्री ने अपने करियर की शुरुआत म्यूजिक वीडियोस, सोप ओपेरा और कमर्शियल विज्ञापनों से की थी और फिल्मों में आने से पहले ही लगभग 80 एड फिल्में कर चुकी थीं।
हम अपने इस मास्क को उतार कर खुद से मिलते हैं, खुद को महसूस करते हैं। इसीलिए बोरोलीन ये रूखी त्वचा को बनाए हंसती खिलती त्वचा रातों रात।
क्या आपको पता है कि इतनी सक्सेसफुल एक्ट्रेस को जहां अपने मोटापे की वजह से बॉडी शेमिंग का सामना करना पड़ा, तो वहीं खराब ड्रेसिंग सेंस के लिए भी इनका मजाक उड़ाया गया और इन्हें अपशगुन तक कह डाला गया।
और इससे पहले कि कोई हमें यहाँ से हटाए, हम उसके हाथ, पैर और जिस्म का वो क्या कहते हैं, पार्टीशन कर देंगे।
और क्या आप यकीन करेंगे कि इन्हें अगली यानी बदसूरत कहकर एक साथ बारह फिल्मों से निकाल दिया गया, इनसे सारी फिल्में छीन ली गईं और इससे इन्हें ऐसा सदमा लगा कि इन्होंने खुद को कई दिनों तक एक कमरे में बंद कर लिया था।
सिल्क को गंदा और घटिया बोलते हो, देखो कैसे लटकाती हूँ बारी बारी।
तो कैसे तमाम आलोचनाओं और रिजेक्शन के बावजूद और नॉन फिल्मी बैकग्राउंड होने के बाद भी इन्होंने कामयाबी की इबारत लिख डाली। कैसे यूटीवी के सीईओ से इनकी शादी हुई और आज ये क्या कर रही हैं, बताएंगे और भी बहुत कुछ। आप बने रहिए हमारे साथ।
आजादी सिर्फ मर्दों की होती है मास्टर, औरतों को तो गाली भी देने की आजादी नहीं। बहन की जात अपने ही माँ बहन के नाम पे गाली दो।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Shweta Jaya और आप देख रहे हैं WoPuraneDin. दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं द डर्टी पिक्चर, पा, कहानी, भूल भुलैया, इश्कियां और तुम्हारी सुलू फेम actress vidya balan की।
मार दो, यही तो किया है।
तुम जैसे मर्दों ने हम जैसी औरतों के साथ कभी कोख में ही मार डाला तो कभी पैदा होते ही।
तो vidya balan की फिल्मों और पर्सनल लाइफ की चर्चा करें उससे पहले चलिए जानते हैं कि क्या था इनका फैमिली बैकग्राउंड और कैसे इनका फिल्मों में आना हुआ था। विद्या का जन्म 1 जनवरी 1979 को मुंबई में एक तमिल ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता पी आर बालन डिजी केबल के कार्यकारी उपाध्यक्ष रहे और मम्मी सरस्वती बालन एक गृहिणी। विद्या की बड़ी बहन भी थी प्रिया बालन, जिन्होंने आगे चलकर विज्ञापन के क्षेत्र में करियर बनाया। तो वहीं इनकी चचेरी बहन प्रिया मणि ने भी फिल्मों में ही काम किया और आज ये साउथ सिनेमा की एक जानी मानी अभिनेत्री हैं। विद्या चेंबूर में पली बढ़ी और Saint Anthony girls high school से इनकी पढ़ाई हुई। छोटी उम्र से ही ये फिल्मों में करियर बनाने की सोचने लगी थीं और शबाना आजमी और माधुरी दीक्षित के काम से काफी इम्प्रेस रहती थीं। मुंबई के सेंट जेवियर कॉलेज में पढ़ाई करते हुए उन्हीं दिनों में इन्होंने खाली समय में पृथ्वी थिएटर जाना शुरू कर दिया और वहां कुछ एक्टिंग वर्कशॉप्स अटेंड करने लगीं। हालांकि इनका बॉलीवुड में कोई फैमिली बैकग्राउंड नहीं था, लेकिन अभिनय के प्रति शौक और चाहत इन्हें थिएटर तक खींच ले जाते। इसी दौरान इन्होंने अपने कॉलेज में एक टीवी शो के ऑडिशन का नोटिस चिपका हुआ देखा और उसका फॉर्म फिल करके ऑडिशन के लिए पहुंच गईं। वहां इनका सिलेक्शन भी हो गया और उस टीवी शो लाबेला की शूटिंग भी शुरू हो गई। लेकिन जब 5-6 एपिसोड शूट हो गए, फिर पता नहीं क्या हुआ कि ये सीरियल बीच में ही बंद हो गया और विद्या निराश हो गई। लेकिन विद्या ने हार नहीं मानी और आगे भी ढेर सारे ऑडिशन देती रहीं। इसी दौरान एकता कपूर एक सीरियल बना रही थीं, हम पांच। इसके कुछ एपिसोड शूट और ऑन एयर भी हो चुके थे, लेकिन तभी इसकी एक एक्ट्रेस अमिता को किसी वजह से ये सीरियल छोड़ना पड़ा। इस रोल के लिए विद्या ने भी ऑडिशन दिया और सिलेक्ट हो गईं।
चलो गई भैंस पानी में। इसने सोचना शुरू किया, मतलब आर्ट फिल्म में डिस्को घुसाने का आइडिया लाएगी।
16-17 साल की उम्र में इनका ये सीरियल ऑन एयर हुआ और इससे विद्या ने अभिनय की दुनिया में एंट्री कर ली। इस सीरियल के दौरान एकता कपूर और vidya balan में दोस्ती भी हो गई और एकता ने इन्हें काफी सपोर्ट भी किया, जो आगे भी जारी रहा। इस सीरीज के खत्म होने के बाद विद्या ने अपने कॉलेज की पढ़ाई के साथ-साथ कुछ एड फिल्में करनी भी शुरू कर दी, जिनमें इन्हें कई बड़े ब्रांड के एंडोर्समेंट करने का भी मौका मिला और इन्होंने तब 70-80 से ज्यादा एड फिल्मों में काम किया।
वो ओरिजिनल इडली के लिए दाल चावल रात भर पानी में भिगाने का, फिर पीस पीस कर आटा बनाने का, तभी ऐसा सुपर सॉफ्ट इडली बनेगा।
इस तरह विद्या कुछ पैसे भी कमाती रहीं और इनकी पढ़ाई भी पूरी हो गई। मुंबई विश्वविद्यालय से मास्टर डिग्री लेने के बाद अब विद्या ने पूरी तरह से फिल्मों पर फोकस करने की सोची और फिल्मों के लिए ऑडिशन देने लगी।
उन्होंने मुझसे कहा कि नहीं नहीं कर लो। मैं एड फिल्म के लिए गई और कंफर्म हो गई। और फिर तकरीबन नब्बे एड्स किए मैंने
एक My God.
One after the other college के साथ साथ, तो I could.
विद्या ने कर्नाटक संगीत, भरतनाट्यम और कथक नृत्य में ट्रेनिंग भी लेनी शुरू की और खुद को तैयार करती रहीं। विद्या अपने एक एड फिल्म के शूट के सिलसिले में एक बार चेन्नई गई थीं। वहां इनकी एक दोस्त ने बताया कि साउथ इंडस्ट्री के सुपरस्टार मोहनलाल उनकी एक फिल्म के लिए एक्टर्स के ऑडिशन ले रहे हैं। विद्या ने भी इसके लिए ऑडिशन दिया और सेलेक्ट भी हो गईं। ये फिल्म थी चक्रम। इसके बारे में जब वहां के दूसरे फिल्म मेकर्स को पता चला तो उनमें से भी कईयों ने vidya balan को मिलने के लिए बुलाया और देखते ही देखते इन्होंने वहां की बारह फिल्में साइन कर लीं, जिनमें ज्यादातर मलयालम थीं। विद्या की खुशी का ठिकाना नहीं था, लेकिन शायद अभी इनकी किस्मत में इतनी आसानी से सक्सेस मिलना नहीं लिखा था। दरअसल कुछ दिनों की शूटिंग के बाद इस फिल्म के प्रोडक्शन में कुछ अड़चन आ गई और मेकिंग रुक गई। कहा जाने लगा कि मोहनलाल की आज तक कोई भी फिल्म रुकी नहीं है और ऐसा vidya balan की वजह से हुआ है। कुछ लोगों ने तो यहाँ तक कहना शुरू कर दिया कि vidya balan मनहूस हैं। इस घटिया अफवाह का नतीजा ये हुआ कि चक्रम फिल्म के अलावा जिन बारह फिल्मों में इन्हें साइन किया गया था, उन सभी फिल्मों से भी इन्हें बाहर कर दिया गया और दूसरी एक्ट्रेसेस को ले लिया गया। उसी दौरान विद्या ने एक तेलुगु फिल्म के कुछ सीन भी शूट किए थे और फिर अगले शूट स्केड्यूल तक मुंबई आ गई थी। उस फिल्म के प्रोड्यूसर का अचानक फोन आया और उसने विद्या को चेन्नई वापस बुलाया। बताते हैं कि उसने वहां विद्या को उस फिल्म के कुछ रफ शूट्स दिखाए और कहा कि देखो तुम कैमरे में कितनी बदसूरत दिख रही हो, क्या कोई इतनी अगली हीरोइन को देखना पसंद करेगा? मुंह पर हो रही इस बेइज्जती ने विद्या को हिलाकर रख दिया। इन्होंने कोई जवाब नहीं दिया और आंखों में आंसू लिए वहां से मुंबई लौट आईं। लेकिन अब इनका सेल्फ कॉन्फिडेंस डगमगाने लगा। ये डिप्रेशन में चली गईं और अगले कई दिनों तक ये अपने रूम से बाहर ही नहीं निकली। लेकिन फिर विद्या ने खुद को संभाला और अपने कॉन्फिडेंस को जुटाकर अगेन एड फिल्मों की शूटिंग में बिजी हो गईं। इस दौरान इन्होंने प्रदीप सरकार के साथ कई एड फिल्मों की शूटिंग की और कुछ म्यूजिक वीडियोस में भी काम किया, जैसे यूफोरिया का कभी आना तू मेरी गली।
क्या करेगी तू घर से निकल के?
इसके अलावा शुभा मुद्गल के भी एक गाने में vidya balan नजर आईं।
जाड़े की नरम धूप छत का सजीला कोना।
इन म्यूजिक एल्बम में काम करने का विद्या को फायदा मिला और इन्हें बॉलीवुड के कुछ फिल्म मेकर्स ने नोटिस किया। साथ ही साल दो हज़ार तीन में इन्हें एक बंगाली फिल्म का भी ऑफर मिला। ये फिल्म थी भालो ठेको।
তুই বাড়ির অবস্থা একটুও বুঝবি না?
দাদা বাবার কথা ছেড়েই দিলাম। মার এত বাড়াবাড়ি, একটু মার কাছে বসতে ইচ্ছে করে না তোর?
विद्या ने इस फिल्म में काम किया और इन्हें इसमें खूब तारीफें भी मिली। अब वक्त था हिंदी फिल्मों में इनकी एंट्री की। तो इसी दौरान प्रदीप सरकार एक फिल्म बना रहे थे, परिणीता। वो पहले भी एड फिल्मों में विद्या के टैलेंट को देख चुके थे और इसी वजह से उन्होंने इस फिल्म में विद्या को चांस देने का फैसला किया। लेकिन इस फिल्म को विधु विनोद चोपड़ा प्रोड्यूस कर रहे थे और वो इस कैरेक्टर के लिए ऐश्वर्या राय को लेना चाहते थे। उनका कहना था कि इस किरदार को पर्दे पर बेहद खूबसूरत दिखना चाहिए। हालांकि प्रदीप सरकार ने उन्हें विद्या के लिए खूब कन्विंस किया, लेकिन विधु माने नहीं। लेकिन फिर प्रदीप सरकार की बात रखने के लिए विद्या को ऑडिशन के लिए बुलाया। आपको जानकर हैरानी होगी कि इस रोल के लिए vidya balan ने 40 बार ऑडिशन दिया, जो अगले लगभग 6 महीने तक चलता रहा और साथ ही अलग-अलग कॉस्ट्यूम में भी इन्हें तैयार कर देखा गया। लेकिन विद्या ऊबी नहीं और हर बार पहुंचती रहीं। फाइनली इनके डेडिकेशन को देखते हुए विधु विनोद चोपड़ा भी खुश हो गए और इन्हें हामी भर दी।
ये शर्ट मैंने कब खरीदी?
तुमने नहीं, नवीन अंकल ने पिछली बार लंदन से लेकर आए थे।
कमाल है, मेरे पास इतनी अच्छी शर्ट है और मुझे पता भी नहीं।
हम्म, तुम्हारे पास ऐसा बहुत कुछ है जो तुम्हें पता नहीं। ए नवीन अंकल,
तो कुछ इस तरह पापड़ बेलने के बाद vidya balan को इनकी पहली हिंदी फिल्म मिली और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर हिट साबित हुई।
पियू बोले पिया बोले क्या ये बोले जानू ना।
इस फिल्म से vidya balan की बॉलीवुड में शानदार लॉन्चिंग हो गई और अब इनके सामने एक के बाद एक कई प्रोजेक्ट्स भी आने लगे। और विधु विनोद चोपड़ा तो इनके अभिनय और काम से इतने इम्प्रेस हुए कि आगे अपनी फिल्मों लगे रहो मुन्ना भाई और एक लवे में भी इन्हें ही कास्ट किया।
नो जोक्स अपार्ट, क्या आप उनके दिखाए हुए रास्ते पे चलते हैं?
चलता है ना, अपन तीन किलोमीटर रोज चलता है महात्मा गांधी रोड के ऊपर।
मेरा मतलब है कि आप उनके आदर्शों पे चलते हैं।
धीरे धीरे विद्या ने बॉलीवुड में अपनी मजबूत पकड़ बना ली और दर्जनों हिट फिल्मों में इन्हें लीड एक्टर के तौर पर काम मिलने लगा।
पल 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 हर पल हर पल कैसे कटेगा पल हर पल हर पल।
लेकिन बताते हैं कि तब ये बात बॉलीवुड के एक बड़े तबके को नागवार गुजरने लगी थी कि कैसे एक आउटसाइडर लड़की फिल्म इंडस्ट्री में आकर इतनी तेजी से तरक्की कर सकती है और लीड एक्टर के तौर पर दर्जनों हिट फिल्मों में काम करती जा रही है।
किसी को पता था कि इंडिया वेस्ट इंडीज को हराकर वर्ल्ड कप जीतेगी?
ये रेस कभी।
जीती ना। कोई पैसे नहीं लगाएगा तो जीतेगा क्यों? घोड़ा है, गधा नहीं।
ये लो पैसे।
इन्हीं जलनखोर लोगों में से कुछ ने ग्रुपिज्म करके ये कहना शुरू कर दिया कि विद्या का ड्रेसिंग सेंस बहुत ही बुरा है और क्या पहनना है, खुद को कैसे कैरी करना है, ये एक एक्ट्रेस को आना चाहिए क्योंकि ये ग्लैमर वर्ल्ड है। ये बात सिर्फ कुछ गॉसिप्स तक ही नहीं रुकी, बल्कि बार-बार कई मैगजीन्स और कॉलम्स में इसे लिखा जाने लगा, जिससे लोगों के दिमाग में इसे बिठाया जा सके। आउटलुक के नम्रता जोशी ने लिखा, Vidya irritating, over the top हैं और फिगर हगिंग फ्रॉक में भयावह दिखती हैं। इसके बाद कुछ कॉलम्स तो ऐसे छपे जिसमें लिखा गया कि विद्या तो टाइपकास्ट हैं और बस गर्ल नेक्स्ट डोर वाले किरदार ही निभा सकती हैं, ये ग्लैमरस नहीं बल्कि बहन जी दिखती हैं। रेडिफ डॉट कॉम के एल्विस डिसिल्वा ने लिखा, दुर्भाग्यपूर्ण रूप से गलत तरीके से पेश किया गया, इनका रूप और पहनावा दोनों अजीब हैं। ऐसा ही द इंडियन एक्सप्रेस की शुभ्रा गुप्ता ने किया, जिन्होंने इन्हें निश्चित रूप से सनकी कहकर खारिज कर दिया। तंग आकर विद्या ने भी कुछ ऐसी फिल्में साइन की जिनमें इनका किरदार थोड़ा अलग था, जैसे किस्मत कनेक्शन और हे बेबी।
तूने चुना इश्क का रास्ता।
हे बेबी के अलावा फिल्म भूल भुलैया भी इस साल की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली हिंदी फिल्मों में शामिल रही और भूल भुलैया ने तो इन्हें फिल्म फेयर में दूसरा सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का नामांकन भी दिलाया।
अनबिलीवेबल, तुम तो सचमुच के राजा हो मेरे राजा। Come on Siddharth, dance with me. Siddharth, राजा को रानी से प्यार हो गया।
लेकिन फिर इन्हें लेकर कुछ ऐसे कॉलम्स भी छापे गए जिनमें विद्या को मोटी बताकर बॉडी शेमिंग की जाने लगी और इनके फैशन सेंस का भी मजाक उड़ाया गया।
जब से तुमको चाहा है तब से खुद को जाना है, यही कहने के बहाने ढूंढता दिल दीवाना है।
बताते हैं कि इस दौरान विद्या शाहिद कपूर के साथ किस्मत कनेक्शन फिल्म में काम कर रही थीं और दोनों की नजदीकियां काफी बढ़ने लगीं।
कैसे बताएं तुम्हें और किस तरह ये।
दावा किया जाता है कि तब इन दोनों के बीच अफेयर भी शुरू हो गया था, जो कुछ समय तक चला, लेकिन फिर दोनों का ब्रेकअप हो गया, जिसकी वजह भी इसी से जुड़ी हुई और अजीब रही। अपने कुछ इंटरव्यू में vidya balan ने बिना शाहिद का नाम लिए इस बारे में बताया था कि तब इनका बॉयफ्रेंड इन्हें मोटी कहकर मजाक उड़ाया करता था और बॉडी शेमिंग, फैशन शेमिंग और नेगेटिव बातें बोलकर वो इन्हें बात-बात में नीचा दिखाता था, जिस वजह से इन्होंने अलग होना ही बेहतर समझा।
आपसे नहीं कह रही हूँ, खुद से कह रही हूँ।
Excuse me?
काश मैं आपसे नहीं उलझती, आपको वो पार्किंग स्पेस मिलती और वो पेंट का डिब्बा आपके सिर पे गिरता।
देखिए madam.
And you know what? You are a male chauvinist pig.
पर इस दौरान भी कुछ ऐसे फिल्म मेकर्स थे जो इनकी एक्टिंग स्किल से इम्प्रेस थे और इन्हें अपनी फिल्मों में कास्ट करते रहे। इन्हीं में से एक फिल्म रही साल 2009 में रिलीज हुई पा।
आर बाल्की की इस फिल्म में विद्या ने अमिताभ बच्चन की मां का रोल निभाया।
इतना सिंपल नहीं माँ, प्रैक्टिकली भी सोचना पड़ता है। तीन साल पढ़ाई बाकी है, प्रैक्टिस करनी है।
तुम्हें ये बच्चा चाहिए या नहीं चाहिए?
माँ सोसाइटी में।
इस फिल्म में विद्या के अभिनय की खूब तारीफ हुई और इन्हें लीक से हटकर सीरियस एक्ट्रेसेस में शुमार किया जाने लगा। तो साथ ही इन्हें इसके लिए बेस्ट एक्ट्रेस का फिल्मफेयर पुरस्कार भी मिला।
और तुम दिल्ली नहीं जा रहे हो? कोई मैसेज आया? कोई मेल? व्हाट औरो? कम ऑन, कपड़े बदलो।
तब इनकी अभिनय शैली की डिम्पल कपाड़िया से तुलना करते हुए आलोचक सुकन्या वर्मा ने लिखा, बालन मार्मिक होने के साथ साथ संयमित हैं और अनुग्रह और अखंडता का एक प्रभावशाली आंकड़ा पेश करती हैं। तो वहीं द टाइम्स ऑफ इंडिया के निखत काजमी ने इन्हें दुर्लभ बॉलीवुड मां की छवि की गरिमा से नवाजा। लेकिन बार-बार अपने ड्रेसिंग सेंस पर सवाल उठाए जाने के बाद से ही अब धीरे-धीरे विद्या ने साड़ी पहननी शुरू कर दी थी और एलिगेंट सोबर लुक के लिए इन्हें अब क्रिटिक्स की तारीफें भी मिलने लगी। खासकर इन्होंने पार्टीज और इवेंट्स में खुद को ग्रेसफुल अंदाज में साड़ी में ही पेश करना शुरू कर दिया। साल 2010 में vidya balan की एक और यादगार फिल्म आई इश्कियां।
ऐसी उलझी नजर उनसे हटती नहीं, दांत से रेशमी डोर।
इस फिल्म में विद्या ने नसीरुद्दीन शाह और अरशद वारसी के साथ रोमांस किया और इस डार्क कॉमेडी फिल्म में भी इन्होंने इस कदर जान फूंकी कि आलोचकों ने इनका लोहा मान लिया।
सर छुपाने के लिए जगह इसलिए नहीं दी थी कि मेरी ही गर्दन दांव पे लग जाए। भागना है, लड़ना है या कुछ और करना है, अब जो भी होगा मेरी मर्जी के मुताबिक होगा।
इसके बाद साल 2011 में विद्या की एक और शानदार फिल्म आई no one killed Jessica.
मेरी बहन को मार दिया गया है और मैं और मेरी family we believe and hope that मुजरिम को सजा जरूर मिलेगी।
रियल लाइफ स्टोरी पर बनी इस फिल्म में विद्या ने जेसिका की बहन का किरदार निभाया और इसमें भी जबरदस्त छाप छोड़ी।
डैड, उनके बेटे ने जेस को मार डाला। क्या करते हैं आप? वो एक एक करके सारे विटनेसेस को डरा धमका रहे, पैसे खिला रहे, पता नहीं उस, उसको उसको सजा होगी भी या नहीं।
बता दें कि यही वो फिल्म थी जिसकी मेकिंग के दौरान पहली बार विद्या की मुलाकात हुई सिद्धार्थ रॉय कपूर से, जो इस फिल्म के प्रोड्यूसर थे। बताया जाता है कि वो विद्या के फैन थे और इन्हें बेहद पसंद करते थे। उन्होंने जानबूझकर करण जौहर से एक पार्टी रखवाई जिसमें विद्या को भी बुलाया गया। विद्या से यहाँ सिद्धार्थ मिले और फिर धीरे-धीरे और भी कई मुलाकातें हुईं। फिर दोनों एक दूसरे को डेट करने लगे और बात शादी तक जा पहुंची।
वैसे तो सिद्धार्थ की पहले दो बार शादी हो चुकी थी, लेकिन दोनों बार ही इनका डिवोर्स हो गया था और अब भी ये अपने मन मुताबिक साथी की तलाश में थे, जो कि इन्हें विद्या के रूप में दिखाई दिया। इस तरह साल 2012 में 14 दिसंबर को इन दोनों ने शादी कर ली। बता दें कि आदित्य रॉय कपूर और कुणाल रॉय कपूर ये दोनों ही जाने माने एक्टर विद्या के पति सिद्धार्थ रॉय कपूर के भाई हैं, तो साथ ही सिद्धार्थ यूटीवी मोशन पिक्चर्स के सीईओ भी हैं। दोस्तों, जब vidya balan की शादी की तैयारियां चल रही थीं, तभी विद्या की एक ऐसी फिल्म रिलीज हुई जिसने फिल्म इंडस्ट्री से लेकर देश भर के तमाम दर्शकों के बीच जैसे बम फोड़ दिया। ये थी blockbuster film the dirty picture.
चुटकी जो तूने काटी है, चोरी से काटी है, यहाँ वहाँ।
ये vidya balan के करियर का अब तक का सबसे बोल्ड, सेक्सी और चैलेंजिंग रोल था, जिसे निभाना शायद ज्यादातर एक्ट्रेसेस के बस के बाहर की बात थी।
मुझे मेरे माँ बाप ने जन्म नहीं दिया, सिल्क को जन्म दिया उन लोगों ने जो मुझे चाहते हैं।
इस फिल्म में vidya balan ने साउथ फिल्मों की बोल्ड एक्ट्रेस सिल्क स्मिता के किरदार को निभाया था और इस अंदाज में इसे बड़े पर्दे पर उतारा कि सब हैरान रह गए। इस फिल्म के लिए इन्होंने लगभग 10 से 12 किलो वेट बढ़ाया था और उनके हाव भाव को कॉपी करने के लिए उनकी दर्जनों फिल्मों को बार-बार देखा था।
अब आ ही गए हो तो इंटरव्यू कर लो।
मगर ऐसे?
कपड़े पहनकर नहाना चीटिंग है और सिल्क चीटिंग नहीं करती।
लेकिन हाँ, इस फिल्म में हद से ज्यादा रिवीलिंग कपड़े पहनने और अश्लील डायलॉग बोलने के लिए इन पर वल्गैरिटी फैलाने के भी आरोप लगे और एक वर्ग ने खूब आलोचना भी की, तो कई जगह इनके खिलाफ कोर्ट में केस भी फाइल कर दी गई।
हनीमून की रात होती है, मैं वही रात हूँ।
तो वहीं दूसरी तरफ इस फिल्म के जरिए विद्या ने उन तमाम लोगों के चेहरे पर एक जोरदार तमाचा भी जड़ दिया था जो अभी तक इन्हें मोटी, मनहूस, बैड ड्रेसिंग सेंस वाली और न जाने क्या-क्या कहते आए थे।
फैमिली के साथ मेरी फिल्म्स देख नहीं सकते, पर छुप छुप के देखकर धड़ाके से ते जा रहे हैं। पर डरो मत, मैं जा रही हूं क्योंकि मेरे अलावा सब शरीफ है यहां।
साथ ही इस फिल्म के लिए इन्हें नेशनल अवार्ड भी मिल गया और सबका मुंह बंद हो गया। इसके बाद साल 2012 में इनकी एक और बड़ी हिट फिल्म आई कहानी, जो भले ही लो बजट में बनी थी लेकिन जबरदस्त कमाई कर गई।
अर्नब को पाने के लिए मिलन को ढूंढना पड़ेगा और जिस दिन मिलन मिल जाएगा उस दिन अर्नब भी मिल जाएगा।
इस सस्पेंस थ्रिलर फिल्म को भी दर्शकों ने खूब पसंद किया, जिसे विद्या ने सिर्फ अपने कंधे पर ढोया था।
मुझसे रोज वो यहीं से बात करते थे।
क्या सर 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 लगा रखा है, मुझसे बात कीजिए ना।
दोस्तों, द डर्टी पिक्चर के बाद घनचक्कर और हमारी अधूरी कहानी में भी विद्या और इमरान हाशमी की जोड़ी देखने को मिली और इनकी जोड़ी को पसंद भी किया गया।
हर सफर हर जगह हर कहीं बन गए मानते।
लेकिन अफसोस ये फिल्में ज्यादा चली नहीं। इसी बीच सुजॉय घोष ने अपनी फिल्म कहानी टू के लिए विद्या को अप्रोच किया, लेकिन विद्या ने इनकार कर दिया क्योंकि तब कुछ समय तक इनकी तबीयत खराब रहने लगी थी और उस दौरान इन्होंने कोई भी फिल्म नहीं की थी। हाँ, साल 2013 के कांस फिल्म फेस्टिवल में जूरी सदस्य के रूप में ये जरूर नजर आईं और सबका ध्यान खींचा। साल 2014 में इनके फैंस के लिए खुशखबरी आई कि विद्या को पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया है। आगे साल 2016 में कहानी टू बनकर रिलीज हुई, जो एक बेहद संवेदनशील मुद्दे पर बनी थी। हालांकि ये फिल्म ज्यादा चली नहीं।
जरूर होंगी, शक्ल से ही लगती है।
नहीं।
अरे तुम तो बोलती भी हो।
बर्नेट मैम बोरिंग नहीं है।
नहीं तो फिर मैथ्स बोरिंग है।
दोस्तों, अब तक vidya balan ने फिल्म इंडस्ट्री में अपनी ऐसी मजबूत छवि बना ली थी कि कहा जाने लगा कि बॉलीवुड में अगर किसी ने खान्स के बराबर का रुतबा हासिल किया है तो वो बस vidya balan है। एकता कपूर ने तो एक बार मजाक में यहाँ तक कह दिया कि विद्या को अपना नाम vidya balan खान रख लेना चाहिए, तो उसके जवाब में इन्होंने भी हंसते हुए कहा था कि नहीं, खान्स को अपना सरनेम बदलकर बालन रख लेना चाहिए। खैर, विद्या अब ज्यादातर वुमेन ओरिएंटेड फिल्मों में काम कर रही थीं और उनमें ये अकेली एक्टर हुआ करती थीं या फिर कोई फेमस एक्टर इनकी बराबरी में उन फिल्मों में नहीं रखा जाता। इस तरह फिल्म के हिट या फ्लॉप होने की पूरी जिम्मेदारी विद्या अकेली ही लेती। साल 2017 में विद्या की एक ऐसी ही फिल्म आई, तुम्हारी सुलू।
तुम्हारी प्रॉब्लम ना मटर की तरह है। मटर आलू के साथ भी अच्छी लगती है और पनीर के साथ भी।
इस फिल्म में भले ही विद्या साड़ी में बिल्कुल आम महिला की तरह नजर आई, लेकिन इसकी कहानी और विद्या के दमदार अंदाज को लोगों ने खूब पसंद किया।
सिद्धू के घर गया, मैंने भेजा। कैसा लगा हमारा गिफ्ट?
क्या?
दिख नहीं रहा है?
इसके बाद आई इनकी फिल्म मिशन मंगल में भी विद्या के काम को पसंद किया गया, जिसमें ये अक्षय कुमार पर हावी नजर आईं।
My son Dilip sir पिछले साल ही कीबोर्ड सीखा। ए आर रहमान का भक्त है, उसका भी नाम दिलीप था ना। <laughs> तो इस सुलू को भी लगता है कि वो मुसलमान बनेगा तो हॉलीवुड में म्यूजिक डायरेक्टर बन के ऑस्कर जीतेगा।
मैथमेटिशियन शकुंतला देवी के किरदार में भी विद्या ने सकारात्मक छाप छोड़ी और इस फिल्म में भी इनके काम को पसंद किया गया।
आप एक ड्राइवर क्यों नहीं रख लेता?
जर्मनी ने ये गाड़ी मुझे गिफ्ट दिया था जब मैंने उनके फास्टेस्ट कंप्यूटर को हराया था। ड्राइवर को कैसे दे दूं?
बट आज आप मर भी सकता था ना।
पर मरी नहीं ना। मरने से पहले क्यों मरे इंस्पेक्टर मोशाई?
इसके अलावा विद्या ने जिन फिल्मों में काम किया वो रहीं सलाम इश्क, एकलव्य द रॉयल गार्ड, भूल भुलैया, हल्ला बोल, शादी के side effects, comedy suspense film Bobby Jasoos, तीन, बेगम जान, शेरनी, थ्रिलर फिल्म जलसा आदि।
हॉस्पिटल में इन्फेक्शन होता है ना, होता है कि नहीं? तुम आलिया के पास रहो, उसका ध्यान रखो। पैसे वैसे की जरूरत पड़ी तो फिर फोन कर देना बस। और जब तक मैं ना बोलूं यहाँ वापस मत आना।
फिलहाल की बात करें तो अब भले ही विद्या ने फिल्में करनी कम कर दी हैं, लेकिन अब ये जो भी फिल्में करती हैं उनमें इन्हें ध्यान में रखकर ही किरदार गढ़े जाते हैं और कहानी लिखी जाती है। ये है पावर एक शानदार एक्टर की, जिसने ये रुतबा खुद हासिल किया है।
दूसरों से प्रेरित होना चाहिए, सीखना चाहिए, पर अपना रास्ता खुद बनाना चाहिए।
हिंदी फिल्मों के अलावा vidya balan ने दक्षिण भारतीय सिनेमा में भी काफी फिल्में की, जिनमें कई बड़ी बायोपिक भी शामिल रहीं। विद्या अब प्रतीक गांधी के साथ एक अनटाइटल्ड रोमांटिक कॉमेडी फिल्म में अभिनय कर रही हैं और नियत नाम की एक मर्डर मिस्ट्री फिल्म में अनु मेनन के साथ भी नजर आएंगी। अवार्ड्स की बात करें तो विद्या ने एक नेशनल अवार्ड, सात फिल्म फेयर अवार्ड हासिल किए हैं, तो वहीं इन्हें कई दूसरे बड़े सम्मानित पुरस्कारों से भी नवाजा जा चुका है। विद्या बताती हैं कि ये भगवान में बेहद आस्था रखती हैं और पूरी तरह से शाकाहार का पालन करती हैं। साल 2011-12 में पेटा द्वारा आयोजित चुनावों में भारत की सबसे प्रभावी शाकाहारी के रूप में इन्हें सूचीबद्ध भी किया गया था। इन्होंने चाइल्ड इन नीड इंस्टीट्यूट यानी CINI के लिए भारत में पोषण अभियान चलाया। साल 2012 में विद्या ने उत्तर प्रदेश में गांवों में बच्चों की शिक्षा और महिलाओं के सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए अभियान में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। ये देश के स्वच्छता कार्यक्रम की पहली ब्रांड एम्बेसडर बनी, जिसे बाद में स्वच्छ भारत अभियान का नाम दिया गया। तब से ये शौचालयों के निर्माण और उपयोग को बढ़ाने के उद्देश्य से एक राष्ट्रव्यापी टेलीविजन और रेडियो अभियान का भी हिस्सा रही हैं। साल 2017 में विद्या को भारतीय केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड का सदस्य बनाया गया। इंडिया टुडे ने विद्या को 2012 में देश की सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शामिल किया और कहा कि इन्होंने सभी प्रभुत्वशाली नायकों को पीछे छोड़ दिया है, जिससे इन्हें एक पुरुष प्रधान फिल्म इंडस्ट्री में एक सहायक भूमिका मिल गई है। विद्या को फोर्ब्स इंडिया ने 2012 और 13 में अपनी वार्षिक सेलिब्रिटी 100 सूची में चित्रित किया। लगातार दो वर्षों 2010 से 11 के लिए साल के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन की रेडिफ डॉट कॉम की वार्षिक सूची में भी इन्हें शीर्ष स्थान मिला।
विद्या अंग्रेजी, तमिल, मलयालम, बांग्ला और हिंदी भाषा बोलने में माहिर हैं और लोगों से मिलना जुलना, उनकी मदद करना इनका रूटीन रहता है। विद्या मुंबई के जुहू तारा रोड स्थित अपने बंगले में रहती हैं और एक शानदार लग्जरियस लाइफ जीती हैं। इनके पास मर्सिडीज ए क्लास कार का कलेक्शन है और ये फिलहाल एक फिल्म के लिए 8 से 10 करोड़ रुपए चार्ज करती हैं। इनकी कुल संपत्ति लगभग 210 करोड़ रुपए है और अब ये अपनी शर्तों पर ही काम करती हैं। दोस्तों, vidya balan ने अपने करियर, अपने पॉजिटिव एटीट्यूड, अपनी मेहनत और हार न मानने वाले जज्बे से हमेशा खुद को बाकियों से बेहतर साबित किया और तमाम रिजेक्शन और फेलियर के बावजूद अपने हौसले को कम नहीं होने दिया।
आज़ादी सिर्फ मर्दों की होती है मास्टर, औरतों को तो गाली भी देने की आज़ादी नहीं। बहन की जात अपने ही माँ बहन के नाम पे गाली दो। बड़े भोले हो मास्टर। जिस्म बेचने वाली जिस दिन बिकी उस दिन जश्न मनाए, या जिस दिन नहीं बिकी उस दिन।
वाकई इनकी जर्नी और इनकी जिंदगी तमाम यंगस्टर्स के लिए एक मिसाल है, तो साथ ही महिलाओं के लिए एक इंस्पिरेशन भी। तो दोस्तों, आपको इनकी कौन सी फिल्म या कौन सा किरदार सबसे ज़्यादा पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के शो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। अगले एपिसोड में कुछ और नए किस्से कहानियों के साथ आपसे होगी मुलाकात। इसी तरह के कुछ और कंटेंट देखने के लिए आप हमारे दूसरे चैनल Shweta Jaya Filmy Baatien को भी देख सकते हैं। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।